आज जो मैं बात करने जा रहा हूँ न वो है मास्टरबिशन के उपर मास्टरबिशन जो है बेसिकली बहुत ज्यादा सेंस्टिफ टॉपिक है बहुत सारे लोग जो है इसके उपर बात ही नहीं करते यह एक साइकोलिजिकल प्रॉब्लम है अगर हम इसको हैबिट के तोर लेकर चले तो यह हैबिट नहीं है हैबिट से बढ़ कर आगे साइकोलिजिकल प्रॉब्लम है हैबिट जो होती है जो इनसान को एक हैल्दी लाफस्टाल की तरफ लेकर आए ऐसा बिहेवियर ऐसा काम जो इनसान की लाइफ में मॉटिवेशन पैदा करें और उसके बिहेवियर को सफ्रंथन करें और उसकी लाइफ में खुशियां नहीं कर आए बहुत सारे गौल जो आचीव कर पाए अच्छी चीज हैविट के जुम्रे में आती है लेकिन यह बुरी चीज है इसमें जो है इनसान अपनी फिजिकल इफट जो है उसको भी यूटिलाइज कर रहता है साइकॉलिजिकल स्ट्रेस को रिलीज भी कर रहता है मौसविशन की अगर बात करें तो हमारी सुसाइटी में जब भी सेक्स के बारे में बात करते हैं तो और एंधों को बंत कर लेते हैं मुव को सलाई कर देते और जो है सिरफ यही ज़ए यूज करते हैं अस्तक्फिर उल्ला ये कैसी बाते कर रहे हैं इसको तो शरमी नहीं आती कोई हया नाम की चीज ही नहीं है हम नहीं ही चाहते कि जो है हम अपने बच्छों को यह सारी चीज़ें सिखाएं अलाकि सेक्स के बारे में जो है educate करना जो है first priority पे बच्चे के rights है जब बच्चा पेदा होता है तो first priority पे यही identify किया जाता है यह male है या female है अगर उसके sex के उपर जो है उसको categorize किया जाता है तो sex education क्यों नहीं दी जाती है एक बहुत बड़ा जो है question mark है यह sex education ना तो हमारी किसी organization के अंदर जो है properly जो है वो दी जारी है चाहे वो जो है school है college है university है मद्रीशा है मस्जीद है ना ही जो है family वाले जो है अपने बच्चों को specifically sex education के बारे में बताते हैं और ना ही कोई ऐसी organization इनके उपर जो है specifically जो है घरगर जाकर जो है काम कर रही है नहीं हमारी यहां पर जो है जाबी कोई बात करती है तो जो है उसे बुरा बला जो है कहकर कर वालिये जाता है कि इसके उपर बात नहीं कर लो जो है एक nature desire होती है जैसे जो है इनसान जो है मास्ट वीट करके release करता है dopamine, serotonin, different chemicals जो है वो release होती है physical effect लगती है psychological stress जो है release होता है body के अंदर chemical changes आती है तो इंसान समझता है कि मैं बड़ा satisfy हो गया stress खतम हो गया बंदा relax हो गया तो याद रखें कि चल्द मिनट की जो satisfaction होती है वो इंसान को जहनी बिमार भी कर देती है हमारे यंग्स्टर जाब जो है एक teenage के अंदर होते है तो इन्हें जो है property sex education जो है वो नहीं दी जाती और जो है यह हमारी society के अंदर होने वाली changes या कुछ जो है तकदीलियो changes या biological changes आती है तो उन changes को जो है सही तरह accept नहीं कर पाते और नहीं नहीं educate किया जाता है और यह जो है इस तरह के काम हमारी environment से सीख कर करना शुरू कर लेते हैं कुछ teenager जो है पॉन movies की तरफ चले जाते हैं कुछ teenager जो है basically अकेले जो है स्टक हो कर जाते है masturbation की ऊपर लेकिन ब होती है क्योंकि जारी सी बात है कि जो है जब एक खुष आती है पॉन movies देखने की ऐसी गंदी फिल्में देखने की तो उसके बाद जो है जारी सी बात है इंसान जो अपने stress को release करने के लिए जो है masturbation करता है तो masturbation जो है न एक जहनी बिमारी है इसको आदत तब कहा जा सकता है अगर जो है इनसान छे माह में एक बार कर ले तीन माह में एक बार कर ले और यहां फिर साल के बाद एक बार कर ले वैसे गुना है करना बुरी बात है नहीं करना चाहिए sexual desire को इस तरह fulfill नहीं करना चाहिए अपनी जो है क्वाशाद पर control रखना चाहिए लेकिन masturbation बहुत स है एक जहनी के जब जो है एक दिन में दो बार तीन बार चार बार या जो है uncountable quantity तक वो इंसान चला जाए और बार-बार करता रहे इनी चक्रों में लगा रहे और इसकी वजह से इसकी जो है physical health खराब हो जाए जिसमानी तोर पर weakness पैदा हो जाए जहनी तोर पर बहुत ज़ पिचड़ापन उसकी अंदर आजे अपनी study पे focus ना कर पाए अपनी जो है कारोबार पे अपने business पे focus ना कर पाए जौब पे focus ना कर पाए इसके इलावा जो है peer group पर जो है focus ना कर पाए कुछ ऐसे cases में जो है देखने में आते हैं कि जब इंसां जो है masturbation का आदी हो जाता है वो लोगों से हट कर एक कमरे तक अपने आपको महदूद कर लेता है और जो है यह ऐसी खाली जगह है जहां जो है उसे masturbation करने के लिए असानी पैदा हो उन जगहों का इंतखाव कर लेता है इवनके वोशनों भी जो है इसमें count किये जाते हैं वहां बैठ कर masturbation करते हैं अप जो है दोस्तों के साथ पेर ब्रोक के साथ किया सुसाइटी के साथ तो तब जो है यह एक जहनी बिमारी के जम्रे में आता है और यह इनसान जो है एक दिन में कई बार जब यह एक्ट करता है मास्टरविशन करता है तो तब यह एक जहनी बिमारी के जम्रे में आता है अगर एक ही जहें तो आप बिमार बोग जाए और वह समझत है कि इसको कॉंसलिग करवाने की ज़रूरत है साइको सेुजिकल सेुटम्रों करते हैं तो उनको मैणेज करने के लिया साइक्टरिस की अदलियाद और इसके सासा जो है psychologist के session, counseling session या थर्पिटिक session जो है वो जरूर ही होते हैं तो basically यह जो जितना भी masturbation का concept है ना यह हमारे environment में जो है इस कदर जो है गलत concept जो है पैदा हुआ एक myth बनी हुई है और इस myth के उपर भी different myths बनी हुई है यह जो है basically एक हमारे culture के अंदर sex education के बारे में इलम या knowledge ना होने की वज़ा से यह मासुविशन लोग करते हैं अगर जो है इस चीज़ के बारे में जो है teenager को शुरू में ही बता दिया जाए कि आपके अंदर chemical changes आएंगी आप बेसिकली grow up कर रहे हैं बड़े हो रहे हैं आप लड़के बार रहे हैं तो आपके यह responsibility है आपके यह यह changes आएंगी आपके इस तरह के अगर ऐसा साथ पैदा होगे तो आपने इस तरह इस तरह इन चीज़ों को कंट्रोल कर दो लेकिन हमारे यहां पे कहते हैं है कोई गाल नहीं करे Cole on the यह बच्चे जो बड़े हो रहे होते हैं यह तांट से पेले बोहुत ज्यदा बड़े हो जाते हैं यह गलत लोगों के हत्ते चड़ जाते हैं हकीमों के बागते हैं बाबाबाजी हजरात च את के पास बागते हैं जो इनकी जिंदगी का बड़ा कर देते हैं वो इनसे सिरक Также बटोण होते हैं कभी जुक्षाय को तो को हैं को है कोई और नाम नवी कर टाइटिल देकर जिस्मानी बिमारी में डाइग्रॉनाउज करके पैसे बटोण रहते हैं और इनको जो एक्सपरिमेंटल तोर पर जो मेडिसन देते हैं वो इनकी सेहत के लिए नुकसान दे होती है क्योंकि यह बच्चे गर से छुपते हुए दोस्तों से मश्वरे करते हुए या जो है सोचल मेडिया से कॉंटेंट नंबर फून नंबर लेते हैं उन पर राप्ता करते हैं और इस चीज को हाइड रखते हुए